गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने ही चैनल जिसका नाम है dr mohini gupta और मैं हूं आपकी डॉक्टर dr mohini gupta। आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि अनार को खाने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और क्या-क्या नुकसान होता है। अनार, जिसे हम pomegranate भी कहते हैं, इसका बॉटनिकल नेम है प्यूनिका ग्रैंटम और ये दुनिया के गर्म प्रदेशों में पाया जाता है और यह आमतौर पर पाया जाने वाला एक फल है। आई होप आप सभी को भी यह बहुत पसंद होगा। अनार, अनार में क्या होता है? अनार में पोटेशियम पाया जाता है, विटामिन के पाया जाता है। यह हमारी ब्लड को बढ़ाता है। अगर आपके शरीर आपको एनीमिया है, खून की कमी है, तो डॉक्टर आपको अनार खाने के लिए कहता है क्योंकि ये हमारे ब्लड को बढ़ाता है। इसके साथ साथ ये ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करता है। इसमें फ्रक्टोज होता है, ग्लूकोज नहीं। अन्य फ्रूट्स में ग्लूकोज होता है, इसमें फ्रक्टोज होता है, इसलिए ये ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल करता है। ये हमारे बीपी को भी कंट्रोल करता है। ये इसे हम प्राकृतिक एस्प्रिन भी कह सकते हैं क्योंकि यह ब्लड को पतला करने का काम करता है, जिससे ब्लड का क्लॉट थक्का नहीं जमता। कैंसर में भी यह बहुत रिलीफ करता है। ब्रेस्ट कैंसर में स्पेशली इसका बहुत ज़्यादा यूज होता है। बोन्स, अगर आपको ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस है तो आपको डेली अन-, एक अनार का सेवन करना चाहिए। और हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि अनार का एक पूरा सेवन आप खुद ही करें, इसे शेयर करके या बांट कर नहीं करें। पूरा अनार आप अकेले खाएं। इसको आप सलाद के रूप में या जूस के रूप में भी इसका सेवन कर सकते हैं। यह आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को भी बढ़ाता है, वजन घटाने में ये बहुत मददगार होता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को घटाता है, हार्ट के लिए ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित होता है। एजिंग, आपकी एजिंग को रोकता है, जिससे कि आपकी जो त्वचा पे झुर्रियाँ पड़ना वो कम हो जाती है, डार्क सर्कल्स कम हो जाते हैं, पाचन संस्थान को बेहतरीन बनाता है। यह है हार्ट के उपयोग। अब मैं आपको हार्ट, अ, ये है अनार के उपयोग। अब मैं अनार के कुछ आपको नुकसान दिखाती हूँ। अगर आपको एलर्जी है तो आप अनार का सेवन न करें। इसके अलावा, इसके अलावा अगर आपको इन्फ्लुएंजा, खांसी, कब्ज है तो भी आप अनार का सेवन ना करें। एड्स की अगर आपको बीमार गोलियां चल रही है या मानसिक रोगों की कोई ड्रग्स चल रही है, बीपी की टैबलेट्स आप खा रहे हैं, तो भी आप अनार का सेवन ना करें क्योंकि ये आपको इसमें नुकसान पहुंचा सकता है। यह अनार के कुछ फायदे और कुछ नुकसान। आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। फ्रेंड्स, प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और प्लीज़ नीचे मेरे चैनल के सब्सक्राइब का ऑप्शन है उसे सब्सक्राइब जरूर करें। और thank you friends, please subscribe my channel. Thank you.